हेलो गुड मॉर्निंग दोस्तों, चौबीस अप्रैल दो हज़ार अठारह की Prelims Updater सीरीज में आपका स्वागत है। यहाँ पे हम द हिंदू और पीआईबी की इंपॉर्टेंट न्यूज़ है वो डिस्कस करने वाले हैं। तो चलिए हमारे डिस्कशन वो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला जो आज आज आर्टिकल है वो है नेशनल कमीशन फॉर माइनॉरिटीज़ के बारे में। कंटेक्स्ट ये है कि नेशनल कमीशन फॉर माइनॉरिटीज़ है, उसने सेंट्रल गवर्नमेंट से रिक्वेस्ट की है कि भाई आप हमें कॉन्स्टिट्यूशनल दर्जा है या कॉन्स्टिट्यूशनल स्टेटस है वो प्रोवाइड कीजिए। तो उसके लिए क्यों? क्योंकि बात ऐसी है, देखो कॉन्स्टिट्यूशनल स्टेटस प्राप्त करने से फायदा क्या होगा, पहली बात तो एक तो ये आती है। तो सबसे पहले तो हम इसे देखते हैं। कॉन्स्टिट्यूशनल स्टेटस या संवैधानिक स्टेटस प्राप्त करने का फायदा ये हो जाएगा कि इनके जो भी राइट्स वगैरह है, जो भी इनकी कई बार शिकायतें वगैरह होती है माइनॉरिटी कमीशन की, उनकी पर्याप्त सुनवाई नहीं होती है। क्यों? क्योंकि देखो एक रिपोर्ट थी जो आपको ध्यान रखनी है कि पार्लियामेंट की जो स्टैंडिंग कमेटी है जिसका नाम है सोशल जस्टिस एंड एम्पावरमेंट दो हज़ार सत्रह अठारह की, इस कमेटी ने ये मतलब इस स्टैंडिंग कमेटी ने बताया कि भाई माइनॉरिटीज़ की जो भी शिकायतें वगैरह ना उनको प्रॉपर ढंग से नहीं सुना जा रहा है, मतलब उनकी शिकायतों को अनदेखा किया जा रहा है, इसलिए कुछ ना कुछ स्टेप उठाने की जरूरत है। और इसीलिए नेशनल कमीशन ऑफ माइनॉरिटीज़ ने सेंट्रल गवर्नमेंट से कहा कि भाई हमें कॉन्स्टिट्यूशनल दर्जा दीजिए। इसका फायदा ये हो जाएगा कि एक तो माइनॉरिटीज़ के जो भी राइट्स है ना तो उनके बारे में प्रोटेक्ट करने में हेल्प होगी, क्योंकि इनकी सुनवाई है वो की जाएगी, क्योंकि कोई ना कोई टर्म्स एंड कंडीशन वो ज़्यादा क्लियर हो जाएगा। इसके साथ ही ट्रांसपेरेंसी है वो बढ़ेगी, और जो सुनवाई नहीं करने के कई बार इश्यूज होता है कि कई बार जो बड़े ऑफिसर्स हैं वो इनकी बात वगैरह मतलब सुनवाई वगैरह नहीं करते हैं, इनको डिले वगैरह करते हैं, वो नहीं हो पाएगा। और एक ये होगा कि कई बार ऑफिसर्स वगैरह अगर प्रॉपर सुनवाई नहीं कर रहे हैं, कोई भी गलत काम करें इनके खिलाफ, तो उस कंडीशन में इनके पास पावर हो जाएगी माइनॉरिटी कमीशन के पास कि भाई वो उनको कुछ टाइम के लिए दो दिन के लिए सस्पेंड भी कर सकते हैं या फिर उनको दो दिन के लिए जेल वगैरह भी भेज सकते हैं। तो इस तरीके की पावर वगैरह भी इनके पास आ जाएंगी। मतलब ऑल ओवर बात ऐसी है कि कॉन्स्टिट्यूशनल दर्जा मिलने से इनकी पावर है वो बढ़ जाएगी और इनकी सुनवाई वगैरह हो सकेगी। और अभी ये हो रहा है कि माइनॉरिटी कमीशन की जो सुनवाई वगैरह वो नहीं हो पा रही है प्रॉपर ढंग से, इनका जो भी इश्यूज होता है उनको यहाँ काउंट वो नहीं किया जाता है। तो भी माइनॉरिटी में हमारे देश में कौन कौन सी कम्युनिटीज़ आती हैं वो एक बार हम यहाँ पे देख लेते हैं। मुस्लिम कम्युनिटी यहाँ पे आती है, क्रिश्चियन धर्म भी यहाँ पे आता है, सिख और बुद्धिस्ट, और बाद में यहाँ पे आता है पारसी धर्म, और सबसे लास्ट में जो ऐड किया गया है वो क्या है, जैनिज्म। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है। स्टार्टिंग में पांच थे, मुस्लिम, क्रिश्चियन, सिख, बुद्धिज्म और जोरोस्ट्रियन या जिसे पारसी धर्म भी कहते हैं। इसके बाद में सबसे लास्ट जो ऐड किया गया लेटेस्ट वो है जैन धर्म। तो ये छह धर्म आपको ध्यान रखना है जो कि मेनली माइनॉरिटी कम्युनिटीज़ के अंतर्गत आते हैं। तो ये एक इंपॉर्टेंट पॉइंट यहाँ पे बन जाता है। देखो अभी आपको ध्यान रखना है कि केवल हमारे देश में दो ही ऐसी बॉडी हैं या दो ही ऐसे एस सी और एस टी जो माइनॉरिटी एस सी और एस टी जो कमीशंस हैं उन दोनों को ही केवल कॉन्स्टिट्यूशनल दर्जा है वो दिया गया है। बाकी सबको चाहे ओ बी सी का आप ले सकते हो, बैकवर्ड क्लासेस का या फिर माइनॉरिटीज़ का, इनको अभी कॉन्स्टिट्यूशनल दर्जा है वो नहीं दिया गया है। केवल और केवल इनके पास एक तरीके से संवैधानिक मतलब स्टेचुरी दर्जा है वो है। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है कि national commission for S C and national commission for S T है, इन दोनों को ही हमारे देश में अभी तक संवैधानिक दर्जा है वो दिया गया। तो यहाँ पे आपको कंफ्यूज होने की कोई जरूरत है वो नहीं है। नेक्स्ट जो आर्टिकल आया है वो है रामसर कन्वेंशन के बारे में।
कंटेक्स्ट तो कुछ ऐसा है कि देखो सुंदरवन को एक्चुअली रामसर कन्वेंशन के तहत ऐड करने की बात है वो की जा रही है। तो इसके बारे में हम दो चार पॉइंट्स वो देख लेते हैं। रामसर कन्वेंशन काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाती है। सबसे पहली बात है कि रामसर कन्वेंशन वो ईरान में हुई थी, एक्चुअली एक इंटरनेशनल ट्रीटी है, उन्नीस सौ इकहत्तर में साइन आउट की गई थी। तो ये चीज़ हमें यहाँ पे ध्यान रखनी है क्योंकि रामसर एक सिटी है ईरान की, इसलिए वहाँ पे साइन आउट की गई थी। और ये एक पहली एक ऐसी ट्रीटी है जो कि इन्वायरमेंट के किसी स्पेशल पर्पज़ के लिए है, मतलब जो वेटलैंड्स होते हैं, जो आर्द्र भूमि होती हैं, उनको कंजर्व करने के लिए इसका निर्माण हो किया गया था। तो इस टाइप की अपने आप में पहली ट्रीटी है। बाकी इन्वायरमेंट को लेके ट्रीटियाँ वगैरह बनाई गई हैं, बट पर्टिकुलर जैसे वेटलैंड को कंजर्व करने के लिए एक ऐसी अपने आप में एक पहली ट्रीटी है। छब्बीस साइट्स हैं इसकी इंडिया में, और इंडिया में एक्चुअली इंडिया ऑब्वियसली इसका मेंबर है, वो चीज़ तो हमें पता ही है। बट यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट पॉइंट और ये आता है कि एक इसका होता है मोनेटिक्स रिकॉर्ड। इसके बारे में UPSC ने पहले क्वेश्चन भी पूछा, तो ये ध्यान रखना कि मोनेटिक्स रिकॉर्ड है क्या। ये देखो रामसर कन्वेंशन के तहत इसको एक तरीके से एक रजिस्टर, एक तरीके का आप बोल सकते हो कि एक लिस्ट है जिसमें क्या होता है कि जो भी इंटरनेशनल लेवल के या इंपॉर्टेंट लेवल के जो भी वेटलैंड्स है ना, उनको इसमें रखा जाता है कि लिस्ट में शामिल किया जाता है, ताकि भाई उनको सहेज के रखना है, उनको संभाल के रखना है। और ये एक्चुअली मॉन्टे जो मोनेटिक्स रिकॉर्ड है ये नाइनटीन नाइंटी में बनाया गया था। तो ये कुछ दो चार फैक्ट्स है जो हमें यहाँ पे ध्यान रखना है कि मोनेटिक्स रिकॉर्ड किससे रिलेटेड है। तो ऑब्वियसली भाई रामसर कन्वेंशन में जो भी वेटलैंड्स वगैरह हैं उनको कंजर्व करने के लिए इंटरनेशनल इंपॉर्टेंस के जो है उनके लिए एक तरीके से रिकॉर्ड बनाया गया ताकि इस रजिस्टर में उनके बारे में मेंशन किया जा सके और उनके ऊपर कंजर्वेशन में फोकस किया जाए। और रामसर कन्वेंशन में जो वेटलैंड्स वगैरह आते हैं, आर्द्र भूमि जाती हैं, उनके बारे में जहाँ पे UPSC क्वेश्चन वगैरह आपको पता है ऑलमोस्ट हर साल एक याद देखा क्वेश्चन है वो पूछती ही रहती है। तो इसमें एक कंटेक्स्ट वो था सुंदरवन डेल्टा, सुंदरवन जो फॉरेस्ट है सॉरी, उसको एक्चुअली ये भी रामसर वेटलैंड में शामिल करने की बात है वो की जा रही है। तो ये चीज़ हमें ध्यान रखनी है। देखो सुंदरवन आपको पता है कि विश्व का सबसे बड़ा लार्जेस्ट मैंग्रोव फॉरेस्ट है जो कि इंडिया और बांग्लादेश के बीच में है, और उसका साठ परसेंट जो हिस्सा है वो एक्चुअली बांग्लादेश वाले हिस्से में आता है, बाकी चालीस परसेंट हिस्सा वो आता है इंडिया में। कौन कौन सी रिवर है? गंगा और ब्रह्मपुत्र रिवर वाले डेल्टा के में एक्चुअली है बना हुआ है। तो ये चीज़ हमें ध्यान रखनी है। रॉयल बंगाल टाइगर के लिए फेमस है। यूनेस यूनेस्को के जो बायोस्फीयर एंड मेन रिजर्व जो प्रोग्राम है उसमें भी ये शामिल है, जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो इसके बारे में हमने काफ़ी बार डिस्कस भी किया है, तो ये चीज़ भी हमें थोड़ी यहाँ पे ध्यान वो रखनी है। नेक्स्ट जो आर्टिकल आया है वो आया है I F M C और डेवलपमेंट कमेटी के बारे में। International Monetary and Financial Committee, अच्छा डेवलपमेंट कमेटी, जो डेवलपमेंट कमेटी है, इन दोनों की मीटिंग है वो भी रिसेंटली आयोजित है वो की गई है। कंटेक्स्ट तो कुछ ऐसा है। तो अभी इन दोनों कमेटी के बारे में हम देख लेते हैं क्योंकि ये दोनों इंपॉर्टेंट हमारे लिए हो जाती हैं। देखो बात ऐसी है कि ऑल ओवर वर्ल्ड की जो ग्लोबल इकोनॉमी है वो पता है आजकल आपको काफ़ी चेंज हो रही है, तो उसको कंट्रोल करने के लिए या फिर जो ग्लोबल इश्यूज हैं उनको फोकस करने के लिए ये कमेटी है बनाई गई है, जो कि एक्चुअली वर्ल्ड बैंक और जो I am F है उनके दोनों के मेंबर इनमें होते हैं। तो ये चीज़ हमें यहाँ पे ध्यान रखनी है। तो सबसे पहले हम I am F C के बारे में डिस्कस करते हैं। I M F F C है उसमें एक्चुअली चौबीस मेंबर होते हैं। तो देखो आपको मेंबर वगैरह याद रखने की जरूरत है नहीं, काम क्या इंपॉर्टेंट वो होता है। काम इसका ये है कि इसकी एक तो हर साल में दो मीटिंग होती है और ये जो कॉमन इश्यूज होते हैं ना इकोनॉमी के है उनके ऊपर डिस्कस करती है। इसके साथ ही I M F International Monetary Fund है उसको एडवाइस देती है कि भाई आपको किस तरीके वगैरह से काम करना है। तो ये चीज़ हमें यहाँ पे ध्यान रखनी है। और दूसरा है वो है एक दूसरा यहाँ पे पॉइंट था वो था डेवलपमेंट कमेटी। तो डेवलपमेंट कमेटी क्या है? डेवलपमेंट कमेटी वो एक जॉइंट कमेटी है जो कि इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड और वर्ल्ड बैंक दोनों की जॉइंट कमेटी। तो यहाँ पे हमें कंफ्यूज नहीं होना है, UPSC दे सकती है कि international monetary and finance committee है या जो डेवलपमेंट कमेटी है वो actually only international monetary fund के ही इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड का ही एक पार्ट वगैरह है। तो भी ऐसा कुछ नहीं है, इन दोनों की जॉइंट कमेटी, यहाँ पे कंफ्यूज नहीं होता। काम क्या है? काम वो ये है कि इकोनॉमिक डेवलपमेंट के लिए काम करना है और मेनली कौन कौन सी कंट्रीज में, डेवलपिंग और इमर्जिंग में। देखो जो कंट्री डेवलप हो चुकी है वहाँ पे तो ये क्या काम कर सकेंगे, क्योंकि वहाँ पे तो ऑलरेडी डेवलपमेंट है वो आ चुका है। तो मेनली इनका काम वही होता है कि जहाँ पे भी डेवलपिंग कंट्रीज हैं या लीस्ट डेवलपिंग कंट्रीज हैं वहाँ पे स्टेप है वो उठाए जा सकें। तो ये चीज़ हमें थोड़ी यहाँ पे ध्यान रखनी है। चलो आप एक बात बताइए कि इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड है उसका लोन और जो वर्ल्ड बैंक का लोन है उन दोनों में डिफरेंस क्या होता है? देखो international monetary bank international monetary fund है, इसका जो लोन होता है वो एक्चुअली कुछ जैसे किसी की कोई भी कंट्री है अगर वो एक्चुअली फाइनेंशियल क्राइसिस से जूझ रही है, जैसे कि इंडिया नाइनटीन नाइन्टी वन में आपको पता है कि बैलेंस ऑफ पेमेंट है वो नेगेटिव हो जाने लग गया था, तो उस कंडीशन में इंडिया की हेल्प की गई थी, वो की गई थी I am F के द्वारा। मतलब कोई सडनली अगर कोई हेल्प चाहिए होती है फंड वगैरह की, कोई भी कंट्री वगैरह की इकोनॉमी को कोलेप्स होने से बचाने के लिए, वो दिया जाता है I am F के द्वारा, इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड के द्वारा। ये चीज़ हमें यहाँ ध्यान रखनी है। और वर्ल्ड बैंक है उसका मेन डिफरेंस है कि वर्ल्ड बैंक है वो एक्चुअली लॉन्ग टर्म के लिए डेवलपमेंट के लिए लोन देता है। जैसे कि कोई भी प्रोजेक्ट इंडिया में चल रहा है, किसी वेटलैंड के कोई प्रोजेक्ट के लिए पैसा दे दिया या फिर कोई नहर वगैरह बनाने के लिए प्रोजेक्ट के लिए पैसा दे दिया, तो इस तरीके से पैसा दिया जाता है, वो दिया जाता है वर्ल्ड बैंक के द्वारा। और जो अगर कोई किसी भी कंट्री की इज्जत वगैरह बचानी हो एक तरीके से कि अगर फाइनेंशियल क्राइसिस वगैरह आ रहे हैं तो उस कंडीशन में I am F help है वो करता है। तो ये थोड़ा हमें बेसिक डिफरेंस है वो पता होना चाहिए। चलते हैं नेक्स्ट आर्टिकल की तरफ। नेक्स्ट जो आर्टिकल आया है वह है biodiversity conservation and rural livelihood improvement project के बारे में, B C R L I P. तो इसके बारे में हम देख लेते हैं। देखो इसका काम क्या है, सबसे पहले तो इस प्रोजेक्ट का देख लेते हैं भाई क्या एम वगैरह है, किस तरीके से काम करेगा। इस प्रोजेक्ट का मेन काम यह है कि हमारे देश में जो भी कोई स्पेशल एरिया की जहाँ पे हमें कंजर्वेशन की जरूरत है और डेवलपमेंट भी वहाँ पे करना है, तो उस एरिया में हम कंजर्वेशन है वो हेल्प करेंगे लोगों की हेल्प से। जैसे कि कोई भी गांव ले लो आप, कोई भी कम्युनिटी या कोई भी गांव ले लो, जैसे ये कोई गाँव है, इसमें इस वाले एरिया में कोई कम्युनिटी रहती है और वो एक्चुअली बायोडाइवर्सिटी के प्रति काफ़ी सजग है और काफ़ी हेल्प मतलब सपोर्ट भी कर रही है, मेहनत भी कर रही है। तो ऐसे मामले में क्या होगा कि जो बायो ये B C R L I P है ये एक्चुअली इस कम्युनिटी के साथ मिलकर यहाँ पे काम करेगा, ताकि जो यहाँ पे इस, इस समुदाय में जो लोग रह रहे हैं उनकी भी आजीविका है वो भी सिक्योर की जा सके और इसी के साथ साथ जो कंजर्वेशन का जो एरिया है बायोडाइवर्सिटी का, इसको भी यहाँ पे संभाला जा सके। मतलब लोगों की भी हेल्प हो जाएगी और जो कंजर्वेशन है वो भी हो जाएगा। तो दो काम हो गए इसके, एक तो ये होगा कि जो लोगों की हेल्प से स्पेशल एरिया को कंजर्व करना है, इसके साथ ही लोगों की लाइवलीहुड और आजीविका है उसको भी सुधारना है जो इस एरिया में रह रहे हैं। ये इसके मेनली काम है।
और इसी के साथ अब किस और क्या काम करेगा इसके द्वारा, देखो ये होंगे कि जगह जगह पे जॉइंट फॉरेस्ट मैनेजमेंट वो बना दिए जाएंगे। स्टेट और सेंट्रल गवर्नमेंट ने दोनों मिलकर यहाँ पे काम करेंगे और उसमें आपस में फॉरेस्ट एरिया में कोलेब्रेशन वगैरह किया जाएगा ताकि जो रूरल एरिया के जो लोग हैं वो भी यहाँ पे रिसोर्सेज को यूज वगैरह है वो कर सकते हैं। तो ये इसका बेसिक थोड़ा कॉन्सेप्ट है। अब आगे इसमें देख लेते हैं कि इसमें कौन कौन सी बॉडीज और काम करेंगे। जैसे कि एक तो स्टेट का फॉरेस्ट डिपार्टमेंट या फिर स्टेट का बायोडाइवर्सिटी डिपार्टमेंट है वो काम करेगा। इसके साथ ही सेंट्रल लेवल पर से कोई भी डायरेक्शन वगैरह देनी होगी वो काम किया जाएगा कंजर्वेशन एंड सर्वे डिवीजन के द्वारा। तो सेंट्रल लेवल पे कंजर्वेशन एंड सर्वे डिवीजन है वो गाइड वगैरह एक तरीके से जो भी सपोर्ट वगैरह वो प्रोवाइड करवाएगा। और स्टेट लेवल पे जो स्टेट फॉरेस्ट या बायोडाइवर्सिटी डिपार्टमेंट है वो काम करेगा ताकि इसको रियली एक तरीके से अमली जामा है वो पहनाया जा सके। काम क्या होगा, आपस में से कोऑर्डिनेशन प्रोवाइड करना या फिर कोई भी मॉनिटरिंग वगैरह करनी है तो ये सारे काम सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा किया जाएंगे ताकि टाइम टू टाइम है ट्रैकिंग वगैरह की जा सके। तो ये चीज़ हमें थोड़ी ध्यान रखनी है, काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रोजेक्ट है, UPSC इसके बारे में पूछ सकती है डायरेक्टली। नेक्स्ट जो आर्टिकल आया है वो एक्चुअली दो न्यूज़ हैं, वो है अर्थ डे के बारे में। तो हर साल बाईस अप्रैल को अर्थ डे वो मनाया जाता है। उन्नीस सौ नब्बे से इसकी स्टार्टिंग वो की गई थी। तो थीम देख लेते हैं इस बार की जिसपे UPSC का मेनली फोकस है वो रहता है। थीम इस बार की वो है एंड प्लास्टिक पोल्यूशन। तो ये ध्यान रखना कि एंड प्लास्टिक पोल्यूशन है वो इस बार की जो अर्थ डे है उसकी थीम है। इसके बाद में अगली न्यूज़ है वो एक है मद्रास हाईकोर्ट के बारे में। कंटेक्स्ट ये है कि मद्रास हाईकोर्ट है वो साउथ इंडिया का पहला ऐसा हाईकोर्ट बन गया है जिसमें ई जो कोर्ट फीस है वो स्टार्ट की गई है। देखो ये चीज़ ध्यान रखनी कि साउथ इंडिया का पहला बना है ई कोर्ट, ये इंपॉर्टेंट पॉइंट यहाँ पे हो जाता है जहाँ पे फीस वगैरह वो ऑनलाइन पे की जाएगी। क्योंकि नॉर्थ इंडिया में सुप्रीम कोर्ट है एक तो, इसके बाद दिल्ली हाई कोर्ट है, छत्तीसगढ़ हाई कोर्ट है, राजस्थान हाई कोर्ट है, यूपी हाई कोर्ट है और हिमाचल प्रदेश हाई कोर्ट है। ये काफ़ी सारे हाई कोर्ट है जिन्होंने ऑलरेडी स्टार्ट कर रखा है। तो UPSC यहाँ पे कंफ्यूज कर सकती है क्योंकि न्यूज़ में है तो इसलिए UPSC दे देगी कि इंडिया का पहला ऐसा हाई कोर्ट है जिसने ई कोर्ट फीस वगैरह स्टार्ट की है। तो ऐसा नहीं है भाई, साउथ इंडिया का ऐसा हाई कोर्ट है जो कि UPSC यहाँ पे क्वेश्चन वगैरह पूछ सकती है कंफ्यूज करने के लिए। नेक्स्ट जो आर्टिकल आर्टिकल है वो है कायाकल्प अवार्ड के बारे में। तो देखो कायाकल्प जो अवार्ड है वो Ministry of Health and Family Welfare के द्वारा स्टार्ट किया गया था। इसका मेन नाम से पता चला कि कायाकल्प मतलब साफ सफाई से रिलेटेड है, हाइजीन वगैरह से। अब इसमें यह प्रावधान किया गया कायाकल्प कायाकल्प अवार्ड में कि भाई हमारे देश की जो पब्लिक हेल्थ फैसिलिटीज़ है ना, जैसे कि हॉस्पिटल वगैरह हो या फिर और भी कोई इंस्टीट्यूट वगैरह हो, वहाँ पे एक्चुअली देखा जाएगा कि किस तरीके की सफाई वगैरह है। अगर सफाई काफ़ी अच्छी है तो उन इंस्टीट्यूट वगैरह को कायाकल्प अवार्ड है वो दिया जाएगा, मतलब उन्होंने अपनी जो रिकवरी है, इन्होंने अपना इंप्रूवमेंट वगैरह किया है। तो ये ध्यान रखना है कि Ministry of Health and Family Welfare के द्वारा है और साफ सफाई के लिए दिया जाता है। तो यहाँ पे कंफ्यूज मत होना कि ड्रिंकिंग वाटर सैनिटेशन वगैरह कोई और मार्क्स वगैरह मत कर देना। नेक्स्ट जो न्यूज़ है वो आई है South Asia climate outlook forum के बारे में। कंटेक्स्ट ये है कि South Asia climate outlook forum है S A S C O F की, इसका ट्वेल्थ एडिशन है वो इंडिया के पुणे में होस्ट है वो किया जा रहा है। तो ये चीज़ यहाँ पे इंपॉर्टेंट हो जाती है। अब हम यहाँ पे देख लेते हैं, एक तो चीज़ हमें ये ध्यान रखनी है कि इंडिया में जो ट्वेल्थ एडिशन है वो होस्ट हो रहा है, इसके अलावा भी इंडिया ने पहले छह बार होस्ट है इसको ऑलरेडी किया जा चुका है। तो ये भी इंपॉर्टेंट पॉइंट यहाँ पे बन जाता है कि इंडिया पहली बार होस्ट नहीं कर रहा है, सिक्स टाइम इंडिया इसको होस्ट है वो कर रहा है, ऑल ओवर ट्वेल्थ एडिशन इसका है।
अब इसमें है क्या, इसमें मेनली साउथ एशिया की कंट्रीज़ हैं वो एक्चुअली क्लाइमेट के इश्यूज हैं उनके ऊपर आपस में आके एक तरीके से डिस्कशन वगैरह करती हैं। जो भी यहाँ पे साउथ साउथ एशिया की जो सारे कंट्रीज़ हैं वो क्या करती हैं, उनके जो मेट्रोलॉजिस्ट जो डिपार्टमेंट है या जो मिनिस्ट्रीज़ हैं वो आपस में आती हैं, मेट्रोलॉजिस्ट मिनिस्ट्री, और वो आपस में आके बातचीत करती हैं क्लाइमेट के ऊपर, वेदर चेंज पे या फिर क्लाइमेट चेंज हो रहा है इसके साथ बारिश वगैरह पे कि किस तरीके से हमें स्टेप वगैरह उठाने हैं उन सब कामों के लिए। तो एक तरीके से फॉर्म वगैरह बनाया गया है, ध्यान रखना है। एक इंपॉर्टेंट पॉइंट यहाँ पे सबसे महत्वपूर्ण पॉइंट वो ये आ रहा है कि इसे World Monetary Fund sorry World Meteorological Organization है उसके द्वारा भी इसे सपोर्ट है वो किया जा रहा है। तो ये एक चीज़ आप यहाँ पे ध्यान रखना कि South Asia climate outlook forum है उसको वर्ल्ड मेट्रोलॉजिकल ऑर्गेनाइजेशन है इसके द्वारा भी सपोर्ट है वो किया गया है। चलो आप ये बताइए कि वर्ल्ड मेट्रोलॉजिकल ऑर्गेनाइजेशन है वो यू एन की एजेंसी है या नहीं है। देखो इस तरह के जो क्वेश्चन है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाते हैं, ये हमारे डिस्कशन के आधार पर ही होते हैं, तो प्लीज़ आप इनका आंसर वो जरूर दीजिएगा। तो अब हम चलते हैं आगे हमारे आज की क्वेश्चन सीरीज की तरफ। आज का पहला क्वेश्चन है वो है actually health state and progressive report, sorry healthy state and progressive report के बारे में। Healthy state and progressive report के बारे में पहला स्टेटमेंट यही है कि इसे नीति आयोग के द्वारा स्टार्टिंग है वो की गई थी, और दूसरा ये है कि इसकी हेल्प से इसमें जो हेल्थ इंडेक्स है उसको भी काउंट किया जाता है। दोबारा बोल रहा हूँ, पहला स्टेटमेंट है कि हेल्थ स्टेट प्रोग्रेसिव रिपोर्ट है वो नीति आयोग के द्वारा स्टार्ट की गई है। दूसरा ये है कि इसमें हेल्थ इंडेक्स को काउंट है वो किया जाता है, हेल्थ इंडेक्स की हेल्प है वो ली जाती है। तो दोनों में से कौन सा स्टेटमेंट सही है? देखो दोनों के दोनों स्टेटमेंट ही सही है, क्योंकि health state and progressive report है वो नीति आयोग और इसके साथ में जो टेक्निकल सपोर्ट है वो किया गया वर्ल्ड बैंक के द्वारा, और हेल्थ मिनिस्ट्री है इसके द्वारा भी टेक्निकल सपोर्ट वो प्रोवाइड किया गया है, तो इसके द्वारा तो स्टार्ट किया गया है। दूसरी बात यह है कि हेल्थ इंडेक्स को इसमें कंसिडर करते हुए इस इंडेक्स को जारी है वो किया गया है ताकि स्टेट्स हैं उनके बीच में कंपटीशन किया जा सके कि भाई वो किस तरीके से डेवलपमेंट वगैरह कर रहे हैं हेल्थ के सेक्टर में। नेक्स्ट जो आर्टिकल है, नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वो एक्चुअली है वो है ऑपरेशन ग्रीन के बारे में। तो आपको बताना है ऑपरेशन ग्रीन के बारे में। पहला स्टेटमेंट ये है कि इसे टमाटर प्याज और सॉरी टमाटर प्याज और आलू के लिए स्टार्ट हो किया गया। ध्यान रखना तीन ऑप्शन है यहाँ पे, टमाटर प्याज और आलू के लिए इसे स्टार्ट किया गया इस ऑपरेशन को। दूसरा स्टेटमेंट ये है कि यह जो ऑपरेशन है यह फूड प्रोसेसिंग मिनिस्ट्री है उसके द्वारा स्टार्ट किया गया है। तो दोनों में से कौन सा स्टेटमेंट सही है? देखो दोनों के दोनों ही स्टेटमेंट सही है। ऑपरेशन फ्लड की तर्ज पे ही इस ऑपरेशन को स्टार्ट किया गया था। ऑपरेशन फ्लड था वो आपको पता है हमारे देश में दूध के जो मिल्क प्रोडक्शन है उसको इम्प्रूव करने के लिए स्टार्ट हो किया गया था। तो उसी तर्ज पे हमारे देश की गवर्नमेंट ने भी रिसेंटली ऑपरेशन ग्रीन है वो स्टार्ट किया था। क्योंकि देखो आजकल क्या होता है, जैसे हमने लास्ट ईयर देखा था कि टमाटर आलू प्याज की जो प्राइस है वो काफ़ी ज़्यादा चेंज होती रहती है। कई बार तो इतनी सस्ती हो जाती हैं कि मार्केट में जो जो व्यापारी होते हैं उनको ना के बराबर पैसे मिलते हैं, मतलब जो एक तरीके से किसानों को सॉरी या कई बार ऐसा होता है कि जो कस्टमर होता है उसको बहुत महंगी चीज़ें मिलती हैं। तो इस कंडीशन में जो इनकी प्राइस उसमें काफ़ी जो वोलेटिलिटी रहती है, इसको कंट्रोल करने के लिए ही ऑपरेशन ग्रीन है वो स्टार्ट किया गया था फूड प्रोसेसिंग मिनिस्ट्री के द्वारा। इससे किसानों की इनकम वो भी डबल होगी। कैसे? क्योंकि देखो जब टमाटर, प्याज या आलू वगैरह सस्ते हो जाएंगे तो गवर्नमेंट उनको स्टोरेज कर लेगी, किसानों से उचित दाम देखें ताकि किसानों को भी लॉस ना हो। और जब मार्केट में महंगे हो जाएंगे तो उस कंडीशन में गवर्नमेंट वो अपने स्टोरेज से बाहर निकालेगी ताकि जो कस्टमर्स हैं उनके हितों की भी रक्षा की जा सके। तो कस्टमर फ्रेंडली भी हैं और किसान फ्रेंडली, दोनों को इसमें हितों को ध्यान में रखा गया गया। तो ये चीज़ हमें यहाँ पे ध्यान रखनी है। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वो है ई विधान के बारे में, जो कि मैंने कल ही डिस्कस किया था ई विधान प्रोजेक्ट के बारे में। पहला स्टेटमेंट ये है कि हिमाचल प्रदेश इंडिया का पहला ऐसा स्टेट है जिसने ई विधान प्रोजेक्ट है वो स्टार्ट किया गया था। दूसरा स्टेटमेंट है कि इसे पार्लियामेंट्री अफेयर जो मिनिस्ट्री है उसके द्वारा स्टार्ट किया गया था। तो जी हाँ, दोनों के दोनों स्टेटमेंट यहाँ भी सही है। हिमाचल प्रदेश इंडिया का पहला ऐसा स्टेट है जिसने दो हज़ार चौदह में ई विधान प्रोजेक्ट है वो स्टार्ट किया था। ई विधान प्रोजेक्ट में क्या है, इसमें यह है कि विधानसभा की जो भी सेशंस वगैरह के जो भी सारे का रिकॉर्ड वगैरह हैं वो सारे डिजिटल रखे जाएंगे, पेपरलेस काम है वो किया जाएगा ताकि इन्वायरमेंट को भी संभाल के रखा जा सके। इसके बाद में इंपॉर्टेंट पॉइंट ये था कि ई विधान प्रोजेक्ट है वो पार्लियामेंट्री अफेयर जो मिनिस्ट्री है उसके द्वारा स्टार्ट है वो किया गया है। तो ये तो थी आज की हमारी डिस्कशन। फिलहाल की डिस्कशन में इतना ही है। Thank you very much for discussion.